नमस्कार दोस्तों, Golden Bizz चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं तीन बड़ी ताज़ा खबरें। तो आइए दोस्तों जानते हैं आज की कुछ खबरें, लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिए और नीचे दिए गए बेल के आइकन को जरूर दबाएं। चलिए दोस्तों जानते हैं आज की तीन बड़ी खबरें।
पहली है सोना खरीदने का अभी है बेस्ट टाइम, नहीं तो दिवाली तक हो सकता है इतना महंगा।
जी हाँ दोस्तों, वैश्विक स्तर पर पीली धातु में रही नरमी के बीच दिल्ली सराफा बाजार में सोना चार सौ रुपए के लुढ़क कर करीब तीन सप्ताह के निचले स्तर अड़तीस हजार नौ सौ सत्तर रुपए प्रति दस ग्राम पर आ गया है। अगर आप शादी या त्योहार के लिए सोना खरीदने का प्लान कर रहे हैं तो खरीदने का मौका अच्छा है। और हाँ दोस्तों, अगर एक्सपर्ट की माने तो दिवाली तक दस ग्राम सोने का भाव बयालीस हजार रुपए तक जा सकता है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं दूसरी खबर की ओर। गोल्ड ईटीएफ में अगस्त में एक सौ पिस्तालीस करोड़ रुपए का हुआ निवेश, सुरक्षित निवेश की ओर बढ़ा निवेशकों का रुझान। यहाँ दोस्तों गोल्ड ईटीएफ में अगस्त में एक सौ पिस्तालीस करोड़ के शुद्ध निवेश हुए हैं। यह नौ माह में पहली बार है जब गोल्ड ईटीएफ में जबरदस्त निवेश देखा गया है। यह गोल्ड ईटीएफ में निवेश सबसे अधिक है। उस साल ईटीएफ में चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपए का निवेश हुआ था। तो चलिए दोस्तों जानते हैं तीसरी खबर की ओर। एसबीआई ग्राहकों के लिए खुशखबरी, एक अक्टूबर से मुफ्त हो सकती है ये चीजें। जी हाँ दोस्तों, देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक एसबीआई अपने कई सर्विस चार्जेस में बदलाव की तैयारी कर रहा है। एसबीआई ग्राहकों को मिनिमम बैलेंस के झंझट से मुक्त करने का प्लान कर रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस योजना के तहत बैंक अकाउंट में मंथली एवरेज बैलेंस मेंटेन नहीं कर पाने पर चार्ज में लगभग अस्सी फीसदी तक की कमी आ जाएगी। इसके अलावा एनईएफटी और आरटीजीएस जैसे डिजिटल मोड के जरिए ट्रांजैक्शन भी सस्ता करने का प्लान कर रहा है। एसबीआई के नए सर्विस चार्ज एक अक्टूबर 2019 से लागू हो सकते हैं। और तो और दोस्तों, एक अक्टूबर से यह बैलेंस घटकर दोनों इलाकों के लिए तीन हजार रुपए हो सकते हैं। और हाँ दोस्तों, चेकबुक पर भी लगेगा चार्ज। सेविंग बैंक अकाउंट रखने वाले खाता धारकों के लिए एक वित्त वर्ष में पहले दस चेक फ्री होंगे। इसके बाद दस चेक वाली चेकबुक चालीस रुपए प्लस जीएसटी और पच्चीस चेक वाली चेकबुक के लिए पिचहत्तर रुपए प्लस जीएसटी लिया जाएगा। सीनियर सिटीजन और सैलरी पैकेज अकाउंट के लिए चेक फ्री होंगे।